जय श्री राधे कृष्णा, जय माता की। कैसे हैं आप सभी लोग? हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spirituallove222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो, आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त हो। डियर, ये काफ़ी रिक्वेस्टेड टॉपिक है, ये काफ़ी रिक्वेस्टेड टॉपिक है और बहुत सारे लोगों का है, मतलब बहुत सारे लोगों ने बहुत बार कमेंट किया है इस टॉपिक के लिए। तो डियर, आज हम इसी टॉपिक पे रीडिंग करने वाले हैं कि अगर आपको किसी ऐसे इंसान से बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस हो, बहुत ज़्यादा प्यार हो जाए, या फिर आप ऐसे किसी इंसान के साथ रिश्ते में हैं जिसकी शादी हो चुकी है, या उनकी शादी हो गई है, या फिर आपकी शादी हो गई है, तो डियर आप उनके लिए भी ये रीडिंग देख सकते हैं। अगर आप किसी के लिए भी देखना चाहते हैं, उनसे आपका कैसा कनेक्शन है, आ, वो आपकी ज़िंदगी में क्यों आए हैं, तो डियर इसके लिए भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आपकी शादी हो गई है या फिर आपके पार्टनर की हो गई है या फिर आप दोनों की हो गई है, तो आज हम इसी टॉपिक पे रीडिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है और अपना ख्याल ज़रूर रखना। जय श्री राधे कृष्णा, जय माता की। कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आप आगे बढ़ रहे होंगे और अपना ख्याल ज़रूर रख रहे होंगे। डियर, आप जिनके लिए भी रीडिंग देख रहे हैं, अगर उनकी शादी हो गई है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या नहीं करना चाहिए और उनसे आपको इतना अटैचमेंट क्यों है। जैसा आपका ये क्वेश्चन है, जैसे आपने मतलब कमेंट में पूछा है, उसी तरह से हम आपके लिए रीडिंग कर रहे हैं, तो आपको पॉजिटिव रहना है। डियर, पहले जिनका बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, हो सकता है कि आप इनसे काफ़ी सालों से मिले हों, काफ़ी साल हो गए हों आप इनके साथ रिश्ते में हो, आपकी शादी हो गई हो या फिर इनकी शादी हो गई हो, उसके बाद आप इनसे मिले हो। मतलब ये कनेक्शन ऐसा है जिसमें किसी की शादी हो गई है, किसी की शादी हो गई है, आपकी हो गई है या फिर आप दोनों की हो गई है। तो डियर, आप सोचते हैं कि इससे इतना अटैचमेंट क्यों हो गया है, मेल हो फीमेल हो, इससे इतना लगाव क्यों हो रहा है। हम अपनी ज़िंदगी में खुश रहना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। हमें पता है कि समाज के तौर से बहुत सारी चीज़ें कभी मानी नहीं जाएंगी, फैमिली नहीं मानेगी, समाज नहीं मानेगा, मतलब बहुत सारी बातें हैं। फिर भी आप इनके साथ जीना चाहते हैं, फिर भी आप इनके साथ जीना चाहते हैं। आपको पता है कि आपका कनेक्शन कभी कोई अपनाएगा नहीं, जो आपका कनेक्शन है इसे कभी कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, फिर भी आप इनके साथ जीना चाहते हैं। तो आपको क्या करना चाहिए? आप बहुत सोचते हैं इस बारे में।
कुछ लोगों के पार्टनर ऐसे हैं, ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि कुछ लोगों के पार्टनर ऐसे हैं जिन्होंने पहले तो आपसे बहुत अच्छे से बात की है, पहले तो आपसे ऐसा दिखाया है कि अगर उनकी शादी हो गई है या फिर पहले हो गई है तो वो मजबूरी में हो गई है, लाइक, एक सामाजिक तौर से जैसे कर ली है, फैमिली का बहुत ज़्यादा प्रेशर था इस वजह से कर ली है, लेकिन अपनी खुशी से शादी नहीं की है। मतलब बहुत सारी बातें जब ये आपकी ज़िंदगी में आए या फिर आई हैं तो डियर इन्होंने पहले आपको मतलब ऐसे ही कुछ बताया, आप इनसे प्रेम तो करते थे, आप इनके लिए फील तो करते थे, लेकिन आप कभी ऐसा नहीं सोचते थे कि आप इनसे बात करेंगे, इनके साथ रिश्ते में आगे बढ़ेंगे। लेकिन इन्होंने ऐसी बातें कर कर के आपको ये फील करा दिया कि ये बहुत मजबूर है। जैसे कभी-कभी होता है ना कि इंसान बहुत मजबूर होता है, उसकी फैमिली नहीं समझती या फिर उसका पार्टनर नहीं समझता है, तो फिर लगता है ना कि ये इंसान बहुत दुखी है, इसे भी खुशी की ज़रूरत है। तो फिर आप मतलब उन्हें सपोर्ट करने लगते हैं, उन्हें अच्छा फील कराने लगते हैं, उनसे बात करने लगते हैं, उनकी जो तकलीफ़ें हैं उसे थोड़ा सा कम करने की कोशिश करते। तो धीरे-धीरे आप इनकी बातों में इतना फंस गए हैं कि आप अब इनके रिश्ते से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और आपको लगता है कि अब हमें क्या करना चाहिए, इनसे आपका ऐसा कनेक्शन क्यों हुआ और ये ज़िंदगी में आपके क्यों आए। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने पार्टनर के साथ तो खुश हैं, जिनकी आपकी शादी हुई है, जिनसे आप उनके साथ खुश हैं, वो आपका बहुत ध्यान भी रखते हैं, सब कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन उनसे ज़्यादा आपको प्रेम किसी और से हो गया है। आप उनके लिए कुछ भी कर सकते हैं। आपको ऐसा लगता है कि बस ये आपको समझे, आप इनके लिए कुछ भी कर सकते हैं। आप सिर्फ ज़िंदगी में इनका साथ चाहते हैं। अब आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या करें। और ये भी आपके लिए ऐसा फील करते हैं, ये भी आपके लिए ऐसा फील करते हैं, इन्हें भी आपसे बहुत अटैचमेंट है। आप ये समझ सकते हैं कि एक सोल कनेक्शन है, एक सोल कनेक्शन इनसे आपका है, जिसकी वजह से आप इनसे दूर नहीं जा पा रहे, इनके लिए बहुत खिंचाव महसूस कर रहे हैं, इनकी तरफ आप जाने की कोशिश करते हैं, आप इन्हें छोड़ नहीं पाते। लेकिन जितना आप सोचते हैं ना, उतना ये नहीं सोच रहे हैं। आप किसी पार्टनर के लिए देख रहे हो जिनकी शादी ना हुई हो, आपकी शादी हो गई हो, तो डियर जितना आप इनके लिए सोच रहे हैं, इनके साथ ज़िंदगी बिताने के लिए सोच रहे हैं, आप एक तरह से जैसे ख्याली पुलाव पका लेते हैं। ख्याली पुलाव का मतलब कि ये कभी आपके साथ होंगे, आप इनके साथ होंगे, ज़िंदगी बहुत अच्छी चलेगी, आ, इतना डरना नहीं पड़ेगा, ज़िंदगी बहुत खुशी से भरी हुई होगी, बहुत खुशी से। तो डियर ये इतनी दूर का नहीं सोचते हैं, ये सिर्फ जैसे इनकी ज़िंदगी में कुछ ठीक नहीं होता ना, तो ये सोचते हैं कि आप हो। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई आता है, आप किसी और के साथ बढ़ने के लिए कोशिश करते हैं या फिर आपकी कहीं बात होती है शादी को लेकर या फिर आपकी शादी हो गई है तो आप ऐसा कुछ दिखाते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में खुश हैं, तो उससे इन्हें तकलीफ़ होती है, उससे इन्हें तकलीफ़ होती है। अगर ये करते हैं तो इन्हें लगता है कि ठीक है, ये आपको मना लेंगे, लेकिन आप जब कुछ करते हैं ना तो इन्हें तकलीफ़ होती है, तो फिर ये सोचते हैं कि आपने ऐसा क्यों किया, आपने ऐसा क्यों किया। तो डियर आपको ऐसा लगता है कि ऐसे इंसान से इतना गहरा कनेक्शन कैसे हो गया। तो डियर ये तो बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि इनसे आपका सोल कनेक्शन है। ये कुछ लोगों के तो कार्मिक पर्सन है, कुछ लोगों के कार्मिक पर्सन है, जैसे उनका भी कर्मा बहुत स्ट्रॉन्ग है, जिसकी वजह से उन्हें अभी अपने कर्मों का भुगतान बहुत करना है। इसलिए डियर ये आपकी ज़िंदगी में आते रहते हैं, जाते रहते हैं। जब इनकी ज़िंदगी में बहुत तकलीफ़ें आ जाती हैं तो ये आपके पास आ जाते हैं, बहुत घुटन महसूस करते हैं तो आपसे सुकून महसूस करने लगते हैं। तो डियर ये आपकी ज़िंदगी में आते जाते इसलिए रहते हैं क्योंकि जब इनकी ज़िंदगी में कुछ ठीक नहीं होता, जब बहुत कुछ अच्छा हो जाता है तो फिर ये चले जाते हैं, जब कुछ ठीक नहीं होता तो ये आपके पास आ जाते हैं। तो आप ये समझ लीजिए अभी जो आपको जिस नज़रिए से देख रहे हैं ना, तो एक सुकून का जरिया देख रहे हैं। जब इन्हें कहीं से सुकून नहीं मिलता तो ये आपके पास आ जाते हैं और आपको लगता है कि इनसे आपको प्रेम क्यों हो गया। ये मतलब ही है, ये आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आ गया है, सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आता है, लेकिन आपको लगता है कि आप इनसे दूर क्यों नहीं हो पा रहे हैं, इन्हें इग्नोर क्यों नहीं कर पाते हैं, आपसे इनका क्यों इतना स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। तो ये कनेक्शन इसलिए है कि आप इनके हो नहीं सकते, आप इनके हो नहीं सकते, क्योंकि डियर ये कनेक्शन इस लेवल से आपसे जुड़ा हुआ है कि आप इन्हें कभी भूल नहीं सकते। ये कितना भी आपके साथ गलत कर दे, कितना भी आपको तोड़ कर रख दे, एक साल बाद, दस साल बाद भी आप इन्हें भूल नहीं सकते। और ये आपकी ज़िंदगी में इसलिए आए हैं ताकि आप अपनी एनर्जी को बैलेंस करें, लेकिन आप अपनी एनर्जी को बैलेंस करने की वजह इनबैलेंस करके बैठते हैं, रोना शुरू कर देते हैं, रात रात भर जागना शुरू कर देते हैं, इनके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। आपको इनके बारे में ज़्यादा नहीं सोचना है। ये आपकी ज़िंदगी में इसलिए आए हैं ताकि आप अपना इनर वर्क कंप्लीट करें। ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है, इसीलिए हम एक कार्ड और निकालते हैं कि क्या ये सच में आपके स्पिरिचुअल जर्नी के लिए ज़िंदगी में आए हैं। तो एक कार्ड हम और निकाल लेते हैं। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें कि इनकी ज़िंदगी में जो इनके पार्टनर आए हैं वो क्या इनकी इनर वर्क कंप्लीट करवाने के लिए आए हैं।
बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है कि ये आपकी ज़िंदगी में इसलिए आए हैं ताकि आप अपना इनर वर्क कंप्लीट करें। जैसे कोई किसी से प्रेम करता है ना तो वो हर हद पार कर देना चाहता है। अ, जैसे कहावत भी है, प्रेम में और जंग में हर चीज़ जायज़ होती है। हाँ, तो इंसान फिर हर हद पार कर देते हैं। कभी-कभी फैमिली के लोग भी ऐसा कर देते हैं, वो अपने बच्चे को अपने कंट्रोल में रखने के लिए, अपनी बात को मनवाने के लिए ब्लैक मैजिक भी करते हैं, बहुत सारी चीज़ों का सहारा लेते हैं। अ, हर तरह से वो कोशिश करते हैं कि ताकि वो उनकी सुने। तो डियर, आप भी इनके लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आप उतना नेगेटिव नहीं कर सकते जितना और लोग कर देते हैं। आप इनके मतलब हर चीज़ का ध्यान रखते हैं कि ये ठीक तो रहेंगे, इससे इन्हें कोई तकलीफ़ तो नहीं होगी। अगर कोई कुछ करने के लिए बोलता है तो आप पूछते होंगे कि ये ठीक तो रहेंगे, इन्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। अगर उससे इंसान को कोई प्रॉब्लम हो रही है, जैसे बहुत सारे लोग ब्लैक मैजिक टाइप का करते हैं, तो कभी-कभी वो इंसान उस एनर्जी को नहीं झेल पाते तो बीमार हो जाते हैं, कहीं कुछ हो जाता है, तो इस टाइप की भी चीज़ें हो जाती हैं। तो डियर, आप इनके बारे में पहले सोचते हैं कि अगर ये ठीक रहेंगे, इन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तो आप कुछ भी कर सकते हैं। पर आप इन्हें पाना चाहते हैं, आप इन्हें पाने के लिए आ, इनसे मतलब बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है आपको, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है, इन्हें पाने के लिए आप कुछ भी कर सकते हैं। तो डियर, इसलिए ये आपकी ज़िंदगी में आए हैं और इतना जो इन्होंने आपको प्रेम दिखाया है, इतना जो आपको अटैचमेंट फील कराया है, वो इसलिए कराया है ताकि आप इन्हें पाने के लिए कुछ भी कर गुजर जाएं। ये आपका इनर वर्क कंप्लीट कराने के लिए आए हैं। ये आपको आसानी से नहीं मिलेंगे और ये हो सकता है कि कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा मेडिटेशन करने के बाद भी ना मिले, लेकिन उसके बाद आपको इनको पाने की चाह भी नहीं रहेगी, क्योंकि जो आपके अंदर मस्कुलाइन फेमिनाइन एनर्जी है, जो आप अभी बाहर के प्रेम को ढूंढ रहे हैं, जो अभी आप किसी और के प्रेम को पाने की कोशिश कर रहे हैं, वो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। फिर आपको अंतरात्मा से प्रेम हो जाएगा, आपका प्रेम परमात्मा से हो जाएगा कि आपको लगेगा कि सब कुछ मुझ में है, हर कण कण में वो है, अब मुझे सिर्फ उसे पाने की चाह नहीं रही। जैसे इंसान परमात्मा को हर कण कण में देखता है, आ, फ़ोन पे अगर कोई पिक्चर देख ली तो उसमें भी वही परमात्मा दिख जाता है, अगर कोई मंदिर में देख लिया तो उसमें भी वही परमात्मा दिख जाता है, कहीं और मंदिर में गए तो वहाँ भी वही परमात्मा दिख जाते हैं। जैसे केदारनाथ गए तो वहाँ भी वही महादेव दिखते हैं, आ, बद्रीनाथ गए तो वहाँ भी वही महादेव दिखते हैं, तो नीलकंठ जाएंगे वहाँ पे भी वही महादेव जी दिख जाते हैं। इसका मतलब ये थोड़ी ना समझते हैं आप कि ये अलग है, वो अलग है, वो अलग है। आप यही तो देखते हैं ना कि महाकाल महादेव जी यही है।
तो डियर, इसी तरह से आप अगर अपना इनर वर्क कंप्लीट कर लेते हैं, आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ने लगते हैं, तो आपका जो सोल पर्पस है, जो काम के लिए आप इस दुनिया में आए हैं, वो आपको मिलने लगेगा। और ये जो बहुत सारे लोग ऐसे कनेक्शन में हैं जिनकी शादी हो गई है, जिनमें बहुत स्ट्रॉन्ग इशू है कि आप इनके हो नहीं सकते, आप इनके हो नहीं सकते, ये आपके हो नहीं सकते। समाज के बारे में भी आप बहुत सोच रहे हैं, हो सकता है कि आपके बच्चे हों या फिर इनके बच्चे हों, ना चाह के भी आप लोग अपने बच्चों के बारे में, समाज के बारे में बहुत सोच रहे हो। तो डियर, ये आपकी ज़िंदगी में सिर्फ इसलिए आए हैं ताकि आप इन्हें पाने के लिए मेडिटेशन करें। और आपको बहुत अच्छे से एक बात भी बहुत पता है कि अगर आप हर किसी के खिलाफ जा कर के भी इनके हो जाते हैं, ये आपके हो जाते हैं, तो आप खुद की नज़रों में भी गिरना पसंद नहीं कर रहे हैं। आपको लगता है कि किसी का घर बर्बाद कर दिया, आ, किसी की फैमिली को बहुत तकलीफ़ दे दिया, खुद की फैमिली को बहुत तकलीफ़ दे करके ये सब किया, तो मतलब आप खुद से प्रेम तो करते हैं लेकिन बहुत सारी चीज़ें बहुत लोगों के बारे में सोचते हैं। आप स्वार्थी नहीं हैं, आप सेल्फ लव करते हैं, सेल्फ के बारे में बहुत कुछ सोचते हैं, लेकिन स्वार्थी नहीं हैं आप कि किसी को भी तकलीफ़ दे करके अपना स्वार्थ पूरा किया जाए। तो डियर, ये जो आपकी ज़िंदगी में आए हैं, जो मतलब यहाँ पे आप समझ लीजिए 80% जिनकी स्ट्रॉन्ग एनर्जी हमने निकाली है, जिनकी शादी हो गई है, आपकी हो गई है या फिर आपके पार्टनर की हो गई है। हो सकता है कि आप पहले रिश्ते में हो, उसके बाद आपकी शादी हुई हो या फिर आपके पार्टनर की हुई हो। तो डियर, ये इसलिए हुआ है ताकि आप अपना इनर वर्क कंप्लीट करें। आप इनर वर्क कंप्लीट करेंगे तो इनको पाने की भी चाह नहीं रहेगी। इनका हार्ट चक्रा जो ब्लॉक हो जाता है, हार्ट चक्रा इनका ओपन हो जाएगा, जिससे इन्हें आपका प्रेम महसूस होगा। ये आपसे बात करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन इनकी एनर्जी आपको महसूस होगी, आपकी एनर्जी इनको महसूस होगी। आपको खुद भी ऐसी चाहत नहीं रहेगी कि कोई आपसे बात करे। आपको ऐसे लगेगा कि बस अब मुझे ध्यान करना है, मुझे अपनी जर्नी में आगे पहुंचना है, जो मेरा सोल पर्पस है उसे मुझे पूरा करना है। आप ये समझ लीजिए कि आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं। अगर अभी हाल फिलहाल में आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा इंसान आया है या फिर अभी आपका सेपरेशन हुआ है आपके पार्टनर से, या फिर आप कुछ बड़ा करने जा रहे हैं, तो उसके बारे में आप सोच रहे हैं, बहुत कुछ सोच रहे हैं, पर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा। आपको लग रहा है किससे किससे इजाज़त लें, किसकी किसकी बातों को सुनें। तो डियर, अभी जो आपको करना है वो ध्यान करना है, ध्यान करना है, ईश्वर से प्रार्थना करना है कि मेरा जो सोल पर्पस है मुझे वहाँ पहुँचा दो।
मुझे अपने सोल पर्पस से मिलवा दो। क्योंकि डियर ये जो आपके पार्टनर आपकी लाइफ में in out in out in out करते हैं ना, जो पहले तो आपको बहुत तोड़ कर रख देते हैं, फिर आप पे बिल्कुल प्रेम लुटा देते हैं। आपको ऐसा फील करा देते हैं कि इनसे ज़्यादा आपको कोई नहीं चाहता, लेकिन आपको इस लेवल पे इग्नोर भी कर देते हैं कि जैसे आपको लगता है कि इनकी ज़िंदगी में कोई मायने ही नहीं रखते आप। तो डियर ये कुछ लोगों के पार्टनर ऐसे हैं जिनका कर्मा है तो वो अपने कर्मों का भुगतान कर रहे हैं, लेकिन इनसे आपका बस इतना सा कनेक्शन है कि आपको ये स्पिरिचुअल जर्नी में आगे पहुंचाने आए हैं। क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें कभी प्रेम मिला ही नहीं है, जिन्हें कभी प्रेम मिला ही नहीं है, तो फिर आपको ऐसा लगा कि ये इंसान मुझे बहुत प्रेम देते हैं। ये मेल हो फीमेल हो, इनकी शादी हो गई हो, इनके बच्चे भी हो सकता है, कोई एज लिमिट नहीं है कि मतलब ये फोर्टी प्लस होंगे, फिफ्टी प्लस होंगे, ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो फिर क्या होता है ना कि इंसान प्रेम से बहक जाता है। आपको इनसे बहुत प्रेम हो गया क्योंकि इन्होंने आपको प्रेम दिखाया, आपको केयर दिखाई, तो आपको लगा कि ये इंसान मुझे समझता है। एज मैटर नहीं करती है, पर पता नहीं क्यों मुझे इससे बहुत प्रेम होता जा रहा है। तो डियर वो इसलिए हुआ ताकि आपको सही मायनों में प्रेम को पहचान सके, आप प्रेम हो सके। आप प्रेम से बंधेंगे तो प्रेम से परमात्मा तक पहुंचेंगे, तो आपका जो परमात्मा तक का रास्ता है वो प्रेम का रास्ता हो सकता है। बहुत सारे लोग होते हैं जो ध्यान करके जाते हैं परमात्मा तक, उनका रास्ता ध्यान होता है, वो ध्यान करते हैं, जंगलों में चले जाते हैं, संन्यासी बन जाते हैं, तो वो उस रास्ते को चुन लेते हैं। तो आप हो सकता है कि ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि आप अभी पारिवारिक रिश्तों में बहुत फंसे हों। अब कुछ लोगों की फैमिली की वजह से बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं, उन जिम्मेदारियों में फंसे होते हैं। तो डियर पर वो प्रेम की वजह से बहुत कुछ कर लेते हैं, उन्हें किसी से बहुत अटैचमेंट हो जाती है, मोह हो जाता है, प्रेम हो जाता है, तो उसे पाने के लिए बहुत कुछ कर लेते हैं। तो डियर ये जो आपकी ज़िंदगी में आए हैं, जो आपकी लाइफ में इन आउट इन आउट बहुत करते हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि ये आपको आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ाने के लिए आए हैं। अगर आप इनको अपना बनाकर सिर्फ रखना चाहते हैं, इनके बनकर हो जाना चाहते हैं, तो डियर ये कभी नहीं होगा। अगर आप सिर्फ इतना चाहते हैं ना सीमित, तो सीमित चीज़ों के लिए आप नहीं बने हैं। आप इस दुनिया में सीमित बातों के लिए नहीं आए हैं, सीमित ज़िंदगी जीने नहीं आए हैं। आप कुछ बड़ा करने आए हैं, कुछ बड़ा। आप ये समझ लीजिए सिर्फ आप अपने परिवार की जिम्मेदारियों को पूरा करने नहीं आए हैं, आप बहुत सारी जिम्मेदारियां ईश्वर की भी लेके आए हैं जिसे आपको पूरा करना है।
तो डियर, आप कुछ ऐसा ही करने आए हैं ज़िंदगी में। एक आम इंसान के हिसाब से आप खुद को मत देखिए। और ये भी मैटर नहीं करता कि आपकी एज क्या है। कुछ लोग बहुत उम्र होने के बाद बहुत कुछ बड़ा कर देते हैं। तो डियर, इसलिए आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। आपको अगर किसी ऐसे इंसान से प्रेम हो गया है, बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो गई है, आपको लगता है कि उसे देखकर मुझे सुकून मिलता है, हम उसे इग्नोर नहीं कर पाते, वो कितना भी रूड हो जाए लेकिन हम उसे कभी दिल से निकाल नहीं पाते। तो डियर, आप ये समझ लीजिए कि आप ट्विन सोल रिश्ते में भी हो सकते हैं, क्योंकि ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी इसमें है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी शादी नहीं हुई है या फिर फैमिली नहीं मान रही है या फिर हो गई होगी शादी। तो डियर, आपको इन्हें देखकर बहुत सुकून मिलता है। आपको जैसे इनके कॉल मैसेज का इंतज़ार रहता है, आपको इनके कॉल मैसेज का इंतज़ार रहता है, आप इन्हें भूल नहीं पा रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो काफ़ी टाइम तक साथ भी रहे हैं। हो सकता है कि आप इन्हें बहुत टाइम से जानते हो, तो आप काफ़ी टाइम तक रिश्ते में रहे हो, साथ रहे हो, तो आपको लगता है कि फिर भी ये इंसान मुझे समझ क्यों नहीं रहे। ये मेल हो फीमेल हो, कभी-कभी आपके मन में आता है कि ये बहुत स्वार्थी है, ये बहुत स्वार्थीन है, बहुत मतलबीन है, मतलब बहुत सारी बातें दिल दिमाग में आती हैं। तो आप इन्हें फिर भी भूल क्यों नहीं पा रहे हैं, इनसे मूव ऑन क्यों नहीं कर पा रहे हैं। ये कभी भी आते हैं आपकी ज़िंदगी में, आपसे माफ़ी मांगते हैं, आप इन्हें माफ़ कर देते हैं, फिर सब कुछ वैसे ही चलने लगता है। लेकिन ये ऐसा दिखाते हैं कि इन्हें कभी कुछ समझ में नहीं आता, आपकी फीलिंग से, आपके प्रेम से इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब इनका मन करेगा तो ये आपको बहुत प्रेम देंगे, जब इनका मन करेगा तो ये अपनी ज़िम्मेदारियाँ, अपनी मजबूरियाँ बताकर चले जाएंगे। कभी-कभी आपको लगता है कि सिर्फ लोगों को समझने के लिए ही हम दुनिया में आए हैं क्या, कोई मुझे कभी क्यों नहीं समझते, मेरी ज़िंदगी में भी बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, मेरी ज़िंदगी में भी मजबूरियाँ होती हैं, लेकिन वो सारी चीज़ें तो हम नहीं बताकर पीछे हटते रिश्ते से, तो फिर सामने वाला पर्सन मेरे साथ ऐसा क्यों करते हैं। हो सकता है कि किसी और के लिए अभी आपको छोड़ कर गए हों, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि कोई थर्ड पार्टी है जिसके वजह से ये आपको छोड़ कर गए हों, मजबूरी दिखा कर गए हों। तो डियर, आप समझ लीजिए कि आपकी ज़िंदगी का जो रास्ता है वो सिर्फ परमात्मा तक जाता है, सिर्फ परमात्मा तक जाता है। इसके लिए आपको ध्यान करना पड़ेगा। अगर आप इनके साथ जीना चाहते हैं, इनका प्रेम पाना चाहते हैं, अपने प्रेम को ही परमात्मा में बदल देना चाहते हैं, तो इसके लिए डियर आपको अपना दिल बहुत स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। जैसे कभी कोई कहता है ना कि लोहे को लोहा ही काटता है, हाँ, तो डियर इसके लिए आपको उनके जैसा थोड़ा सा बनना पड़ेगा। आपको भी उन्हें इग्नोर करना पड़ेगा ताकि उन्हें भी आपकी फीलिंग्स समझ में आए। आ, आप उनके पीछे भागेंगे तो वो आपसे और दूर भागेंगे, अगर आप वहीं ठहर जाएंगे तो ये फिर लौट कर वापस आएंगे।
तो डियर, इस बार का आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है कि आप मेडिटेशन करें और ज़िंदगी में आप थोड़ा सा आ, लोगों के हिसाब से चलने की कोशिश ना करें, अपने हिसाब से भी चलने की कोशिश करें और आप खुद को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश करें। आप खुद को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे तो आपकी ज़िंदगी में वो सब कुछ होगा जो आप पाना चाहते हैं। हुँ? तो आप अपना ख्याल ज़रूर रखें और आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। अगर आपको कुछ भी ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, बहुत नेगेटिव सा फील हो रहा है, बहुत रोना आ रहा है, तो आप खुले आसमान के नीचे ईश्वर का मतलब आप फील करिए कि ईश्वर आपके आसपास है, आसमान के पास है, आप आसमान के नीचे हैं और वहाँ बैठ कर के आप खुद को मतलब ऐसा खाली कर दीजिए कि कुछ भी आपके अंदर ना बचे। आपके अंदर दुख है, खुशी है, जो भी है, सब ईश्वर से शेयर कर दीजिए, सब कुछ शेयर कर दीजिए और खूब जी भर के रो लीजिए, खूब जी भर के रो लीजिए। आपकी ज़िंदगी में अभी वो दिन चल रहे हैं जिस समय आप अपना दुख भी अगर किसी को दिखाएंगे तो खुद को बहुत लाचार महसूस कराएंगे। इस समय आप खुद टूट जाइए, लेकिन अपने पार्टनर को ये फील मत कराइए कि आप टूट चुके हैं। अभी आप उन्हें फील मत कराइए। अगर आप अपने पार्टनर को चाहते हैं, उनका प्यार वापस चाहते हैं, अगर आपके पार्टनर की शादी हो गई है, आप उनको भूलना चाहते हैं या फिर उनके साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आप ध्यान करें, ध्यान करें और उन्हें थोड़ा सा इग्नोर करें। अगर वो आपके साथ कई बार ऐसा कर चुके हैं कि वो आपको इग्नोर करते हैं, लौट कर फिर आ जाते हैं, फिर आपके साथ सब कुछ ठीक करने की कोशिश करते हैं, तो प्लीज़ डियर थोड़े टाइम के लिए आप उन्हें इग्नोर करें। आप खुद को ऐसा बना दें कि जैसे आप दुनिया में हो करके भी दुनिया में नहीं हैं। अब कुछ टाइम के लिए आप इस दुनिया से अलग हो जाइए। मतलब आप जितना कोई पूछ रहा है उतनी बात करिए, उससे ज़्यादा बात मत करिए। आप एक बार ऐसा करके देखिए, कुछ टाइम के लिए आप खुद को इस दुनिया से अलग करके देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। आप समझदार हैं, अगर यही चीज़ें किसी और की ज़िंदगी में होती तो आप बहुत अच्छे से उसे समझा लेते, पर आप इसे समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। तो प्लीज़ डियर थोड़ा सा आप उन्हें इग्नोर करें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश करें। आप मेडिटेशन करें, ईश्वर से अपनी सारी बातें शेयर करें। अगर आपको वो कॉल मैसेज करते हैं तो आप उसे इग्नोर करें, एक बार में कॉल मैसेज का जवाब ना दें। कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी के साथ पार्टनरशिप में कोई बिजनेस कर रहे थे या फिर कुछ ऐसा कर रहे थे, फिर अचानक से वो इंसान बदलने लगा। पहले आपको लगता था कि ये आपसे बहुत प्रेम करते हैं, आप उनसे बहुत प्रेम करते हैं, बहुत अच्छी बातें चली, आपका रिश्ता मतलब बहुत ज़्यादा ही आगे बढ़ गया। अब आप पछता रहे हैं कि हमने ऐसे इंसान से क्यों प्रेम किया।
आपको लगता है कि मुझे इनसे क्या चाहिए था, हमने नहीं कहा था कि अपना घर छोड़ दो, अपना परिवार छोड़ दो, मेरे हो जाओ, पर इतना ही तो चाहा था कि जो बातें होती हैं, जो प्रेम है वो बना रहे। तो डियर वो भी ख़त्म हो गया, तो आप बहुत पछता रहे हैं, बहुत रो रहे हैं। तो आपको पछताने और रोने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपना इनर वर्क कंप्लीट करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप अपना इनर वर्क कंप्लीट करें और ज़िंदगी में थोड़ा सा प्रैक्टिकल हो जाएं। आप इमोशनल बहुत हैं, लेकिन हर किसी के सामने अपनी बातें, अपनी ज़िंदगी को खुली किताब नहीं बनाई जाती है, ठीक है। तो थोड़ा सा प्रैक्टिकल हो जाएं, जैसा आपको मिल रहा है वैसा देने की कोशिश करें, आपकी ज़िंदगी में सब कुछ बहुत अच्छा होगा। आप अपना ख्याल रखिए और अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल ना सोचिए। सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने दें। आप तो सिर्फ अपनी खुशियों के बारे में सोचिए, आपको किससे खुशी मिलती है। अगर हर एक इंसान अपनी खुशी के बारे में सोचने लगे ना, तो पूरी दुनिया खुशियों से भर जाएगी, ठीक है। तो आप अपनी खुशियों के बारे में सोचें। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री राधे कृष्णा, जय माता की। आप सभी को प्रेम से राधे राधे।